नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है।
दुनिया में हर व्यक्ति चाहता है कि वह धनवान हो और उसको अपने भविष्य के बारे में बड़ी चिंता रहती है और हर कोई अपने भविष्य के बारे में जानने का इच्छुक रहता है। अक्टूबर का महीना शुरू होने वाला है और अक्टूबर के महीने में इस बार ग्रह और नक्षत्र की चाल के अनुसार अगर देखा जाए तो यह कुछ राशियों के लिए बेहद खास होने वाला है और कुछ ऐसी राशियां हैं जिनको मुश्किलों का सामना भी करना पड़ सकता है। ज्योतिष अनुसार अगर देखा जाए तो कुछ ऐसी राशियां हैं जो कि इस बार धनवान बनने वाली है, उनका धन के मामले में बहुत लाभ होगा तथा वह मालामाल भी हो सकते हैं तथा कुछ ऐसी राशियां भी हैं जिनको बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। उनमें से कौन सी राशि भाग्यशाली है और कौन सी राशियों को मुसीबत आने वाली है, उन सभी के बारे में आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पर आज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज्यादा यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए जानते हैं कि अक्टूबर के महीने में बारह राशियों में क्या होने वाला है और उनका क्या भविष्य है तथा किसको फायदा होने वाला और किसको नुकसान होने वाला है। तो पहले है मेष राशि। इस बार इस राशि की जो जातक हैं उनका करियर बढ़ाने में बहुत ही अच्छा मौका मिला हुआ है। पैसे की ओर से देखा जाए तो उनके काम और पारिवारिक संतुलन बना हुआ रहेगा। जो भी वह आप काम कर रहे हैं उसमें आपको तारीख मिलेगी और आपको दूसरों की मदद ही मिल सकती है। इस महीने आपसे लोग बड़े प्रभावित रहेंगे। इस महीने यदि स्वास्थ्य संबंधी देखा जाए तो आपको पेट का बहुत ध्यान रखना होगा क्योंकि आपके पाचन तंत्र से जुड़ी हुई कोई समस्या हो सकती है। दूसरी राशि है वृषभ राशि। इस बार इस राशि के जातकों को परिवार के साथ घूमने का बहुत मौका मिलेगा तथा बहुत से खुशी के अवसर भी होंगे। चाहे नौकरी वाले हो या कोई बिजनेस वाले हो, उनकी किस्मत इस महीने अच्छी रहेगी और किस्मत पूरी तरह से साथ देगी। यह महीना कुल मिलाकर मिला जुला हुई रहेगा। इस महीने में आपको बहुत सावधान रहना है, किसी के बहकावे में आकर कोई बड़ा निर्णय न लें। इस महीने जहां भी आप काम कर रहे हैं उसमें आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जो लोग व्यवसाय से जुड़े हैं उनको अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। तीसरी राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए यह महीना कोई खास नहीं होने वाला, यह समान ही रहेगा। इस महीने काम का बोझ कम रहेगा। जो भी आपके संबंध बिगड़े हैं वह भी सुधरने की योग बने हुए हैं। आपको कहीं से अच्छी खबर मिल सकती है। आपको सामाजिक सम्मान भी मिलने की संभावना है। यदि कोई जमीन को खरीदने बेचने का या कोई भवन या भूमि खरीदने की सोच रहे हैं तो फिर आपको बहुत ही सोच समझकर निर्णय लेना चाहिए। इस महीने आपका प्रेम संबंधों में सकारात्मक परिवर्तन हो सकता है। चौथी है कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए अक्टूबर का महीना बहुत ही शुभ कार्य होने वाला है। उनके आसपास जो भी लोग होंगे वह आपकी हर तरह से मदद करेंगे। इस महीने आप अपने जीवन साथी के कोई भी इच्छा पूरी कर सकते हैं और आप जो भी इस महीने निर्णय लेंगे उसे पर आप भरोसा रखें। कोई भी काम करें तो बड़े शांति और धैर्य से करें। इस महीने आपकी भौतिक सुविधाओं की और आपका मन हो सकता है कुछ नई अच्छी भौतिक वस्तुओं की आप खरीदारी कर सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति का समस्या या कोई झगड़ा आपको चल रहा है तो वह भी सुझाने के योग इस महीने बने हुए हैं। पांचवी राशि है सिंह राशि। इस महीने सिंह राशि के जातकों के लिए यह महीना बहुत ही सौभाग्य खोलने वाला महीना है। इस महीने बिजनेस और नौकरी करने वाले जो भी सिंह राशि के जातक हैं, यदि वह कुछ नया करने की सोच रहे हैं तो वह करें तो उसमें उनको पूरी सफलता मिलेगी और कोई भी यदि पुरानी परेशानी है तो वह आय खत्म हो सकती है। नौकरी और घर परिवार से जो भी तनाव चल रहे हैं वह भी सुझाने के पूरे योग हैं। आपको अपनी उम्मीद नहीं छोड़नी है और भरोसे से अपने काम को करेंगे तो सफलता आपके चरण चूमेगी। यदि आप नौकरी पैसा वाले व्यक्ति हैं तो आपकी नौकरी में ट्रांसफर भी होगा और आपका प्रमोशन भी मिल सकता है। इस महीने आपके अपने जीवन साथी के साथ मधुर संबंध रहेंगे। छठवीं है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए यह महीना बहुत ही उलपुथल होने वाला है, इसलिए आपको बहुत सावधानी से यह महीना बिताना होगा, लेकिन आपकी मदद के लिए कोई ना कोई व्यक्ति आकर खड़ा हो जाएगा। यह आपके लिए बहुत अच्छी बात है। जो लोग नौकरी कर रहे हैं और जो भी काम कर रहे हैं वह यदि कोशिश करेंगे तो उसे कार्य में सफल होंगे। इस महीने आप अपने लिए भी कुछ समय निकाल सकते हैं। कोई बड़ा कॉन्टैक्ट अगर साइन करने जा रहे हैं तो बहुत सोच समझकर ही उसे कॉन्टैक्ट को साइन करेगा। साथ ही है तुला राशि। इस महीने तुला राशि के जातकों के लिए फायदे वाला ही होने वाला है। इस महीने की शुरुआत से ही आपको सफलता मिलने के पूरे आसान नजर आते हैं। जो भी आप काम करेंगे वह काम में आपको सफलता ही मिलने वाली है। आपके जो भी मन में वह माँ की बात ना छुपाए, उसे खुल करके सबके सामने रखें। इस महीने आप अपने परिवार और बच्चों के साथ कहीं घूमने का प्रोग्राम बना सकते हैं। इस महीने आपको नए नए लोगों के साथ मिलने की संभावना है। नौकरी पेशा वाले जो लोग हैं उनको पदोन्नति और उनको कुछ धन संबंधी भी फायदे होने वाले हैं। जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनका जो पुराना पैसा कहीं अटका हुआ है वह भी मिल सकता है और जो भी पुराने उलझे हुए मामले में वह भी सुलझा सकते हैं। आठवीं या वृश्चिक राशि। इस महीने वृश्चिक राशि की जातकों के लिए बहुत ही प्रभावशाली होने वाला है। इस महीने आप दूसरों की ही इच्छाओं जरूरत को पूरा करने में लगे रहेंगे। इस महीने आपके जीवन में बहुत ही सकारात्मक बदलाव हो सकते हैं। आपकी जो भी आशाएं शंकाएं वह सब दूर हो जाएगी। आपको अपनी संतान की ओर से खुशखबरी मिल सकती है। यदि आप बिजनेसमैन हैं तो आपको कोई नई योजना बनाया है जिसमें आपको सफलता प्राप्त हो सकती है। नवमी राष्ट्रीय धनु राशि। धनु राशि के जातकों को यह महीना बहुत ही अच्छा होने वाला है। ऑफिस और फील्ड से संबंधित जो भी काम कर रहे हैं उसमें आपको बहुत ही सोच समझकर काम करना चाहिए। आपके घर का माहौल भी खराब हो सकता है, इसलिए उसको भी अच्छा रखने की कोशिश करें। यदि आप नौकरी पैसा वाले व्यक्ति हैं तो आपके ऑफिस में आपकी बहुत काम बढ़ सकता है। इस महीने आपके दोस्तों के साथ संबंध अच्छे हो सकते हैं। आपकी किसी बड़े और अच्छे व्यक्ति से मुलाकात होने की भी संभावना बनी हुई है। दसवीं है मकर राशि। इस महीने मकर राशि के जातकों को बहुत ही महत्वपूर्ण मामलों की योजना बनानी पड़ सकती है और वह भी आपको सोच समझकर करना होगा। आपको किसी के संदेश को दूसरे को देने के लिए भी कहा जा सकता है और आपके सामने बहुत सी नई योजनाएं भी सामने आएंगे और यह सब आप सोच समझ के अच्छे से करेंगे तो काम पूरे हो सकते हैं। यह महीना आपके लिए कुल मिलाकर ठीक ठाक ही रहेगा। ग्यारहवीं है कुंभ राशि। इस महीने कुंभ राशि के जातकों के लिए राहत भरा हुआ होगा। यदि आप कोई नया काम करने की सोच रहे हैं तो वह आप कर सकते हैं। इस महीने आपको परेशानियों से निजात मिलने वाली है। इस महीने आपकी बहुत बड़ी कोई प्लानिंग बनने वाली है जिसके लिए आपको नई तकनीक का इस्तेमाल करना चाहिए, तभी आप उसमें सफल हो पाएंगे। यदि आप कोई बहुत ही जरूरी काम करना चाहते तो वह कर ले। इसके लिए आपको लोगों से समय पर मदद मिल सकती है। बारहवीं राशि है मीन राशि। इस महीने मीन राशि के जातकों को बहुत सारे शुभ समाचार मिलने वाले हैं। इस महीने आपको देर से काम करने की आवश्यकता है। आपको अपने पर पूर्ण विश्वास रखना चाहिए। यदि कोई खास और अच्छा काम करना चाहते हैं और यदि आपको कोई मौका मिले जिससे चूकिएगा मत। इस महीने आपको दूसरों की भी समस्याएं समझने की कोशिश करनी चाहिए तथा उनकी मदद भी करने की कोशिश करें। इस काम के लिए भी आपको दूसरों की मदद मिल सकती है। यदि आपको कोई पुराना रोग है तो वह बढ़ सकता है, इसलिए अपने स्वास्थ्य की ओर पूर्ण ध्यान दें तो यह बारह राशियों के राशिफल, जिसमें कुछ राशियों के लिए बहुत ही अच्छा है, खासतौर से पांच राशियों के लिए अच्छा है। आशा करता हूं यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आप ऐसी जानकारी जानने की इच्छुक हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो राशिफल जानने के जो उनको भी यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। ज़्यादा कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी लिखना मत भूलिएगा। धन्यवाद।